सबसे पहले खबर बीकानेर से। बीकानेर में एक कोरोना पॉजिटिव की शनिवार को मौत हो गई। सरदार पटेल मेडिकल कॉलेज के प्राचार्य शैतान सिंह राठौड़ ने बताया कि सिटी कोतवाली इलाके से आए एक कोरोना पॉजिटिव की शनिवार दोपहर को मौत हो गई। पॉजिटिव रोगी की रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होने पर तबीयत बिगड़ने के कारण उसे वेंटिलेटर पर लिया गया था। बीकानेर जिले में अब तक कुल बयालीस पॉजिटिव पाए गए हैं, जिनमें से तीन की मौत हो चुकी है। प्रदेश की राजधानी जयपुर में सेंट्रल जेल अधीक्षक और बंदियों के संक्रमित होने की रिपोर्ट आने के बाद अब देश की सबसे सुरक्षित कही जाने वाली जोधपुर की सेंट्रल जेल में भी और अधिक सतर्कता बरतना शुरू कर दिया है। हालांकि यहां पहले से ही संक्रमण फैलने से रोकने के कारगर उपाय किए जा चुके हैं। जयपुर सेंट्रल जेल में करीब एक सौ सोलह बंदियों की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद अब जोधपुर सेंट्रल जेल में सतर्कता बरतते हुए सभी बंदियों की स्क्रीनिंग करवाई गई है। इधर बीकानेर में स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति professor R P Singh video conferencing के माध्यम से छह जिलों के किसानों से रूबरू हुए। महीने भर किए जाने वाले कृषि कार्यों की जानकारी दी। समन्वित खेती और उत्पादों के मूल्य संवर्धन का आह्वान भी किया। राजस्थान राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण जयपुर के आदेश के अनुसार वह जिला विधिक सेवा प्राधिकरण जोधपुर महानगर के अध्यक्ष एवं जिला एवं सेशन न्यायाधीश नरसिंह दास व्यास के निर्देश के अनुसार जिला विधिक सेवा प्राधिकरण जोधपुर महानगर के सचिव और अपर जिला एवं सेशन न्यायाधीश सिद्धेश्वर पुरी ने सेंट्रल जेल का निरीक्षण किया। जेलर जगदीश पूनिया को निर्देश दिए तथा जेल में स्थित रसोई घर और बंदियों के बैरक में साफ सफाई का उचित ध्यान रखने का निर्देश देते हुए जेल में समय समय पर सैनिटाइज करवाने के लिए निर्देश दिए। इधर जोधपुर शहर से दवाई लेकर अपने गांव की तरफ लौट रहे दो युवकों की मोटरसाइकिल को अज्ञात वाहन ने चपेट में ले लिया। हादसे में दोनों युवकों की दर्दनाक मौत हो गई। आसो पुलिस ने बताया कि नागौर जिले का रहने वाला अर्जुन और उसका दोस्त बुलेट लेकर जोधपुर दवाई लेने गए थे, तब किसी वाहन ने उन्हें टक्कर मार दी। बीकानेर जिला मजिस्ट्रेट कुमारपाल गौतम ने कोरोना वायरस संक्रमण की रोकथाम के लिए लगाए गए जे एन वी सी पुलिस थाना क्षेत्र में प्रतिबंधात्मक आदेश वापस लेने की घोषणा की है। और अब खबर जोधपुर में कोरोना पॉजिटिव हुए मरीजों की संख्या को लेकर। जोधपुर शहर में शनिवार सुबह की रिपोर्ट में छह नए मामले सामने आने के बाद आंकड़ा हजार के करीब पहुंच गया है। अब तक कुल संक्रमित मरीजों की संख्या नौ सौ बानवे हो गई है। इनमें से सत्रह की मौत हो चुकी है। बालेसर उपखंड क्षेत्र के निकटवर्ती भाटेलाई पुरोहितान ग्राम के राजस्व तोलेसर पुरोहितान में एक ही परिवार के तीन सदस्य कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। पति पत्नी और इनका एक बच्चा हाल ही में देचू क्षेत्र के फतेहगढ़ ग्राम पंचायत में पॉजिटिव पाए गए और युवक के साथ गत दिनों चेन्नई से उसके साथ ही आए थे।
इधर कर्नाटक राज्य के मैंगलोर में पाँच सौ पचास श्रमिकों को लेकर श्रमिक स्पेशल ट्रेन शनिवार सुबह दस अट्ठाईस पर भगत की कोठी रेलवे स्टेशन पहुंची। इन यात्रियों के चेहरे पर घर पे पहुंचने की खुशी दिखाई दी। जिला कलेक्टर प्रकाश राज पुरोहित ने बताया कि ट्रेन के पहुंचने के बाद एक एक जिले के यात्रियों को ट्रेन से नीचे बुलाया गया और सैनिटाइजर व मास्क प्रदान किया गया। दस काउंटरों पर उनकी थर्मल स्क्रीनिंग, उनके नाम सूची के मिलान, कर्नाटक सरकार का यात्रा पास की जांच, उनके नाम, पते, मोबाइल नंबर और कहां जाना आदि की जांच के बाद उन्हें रेलवे स्टेशन के बाहर जिले से संबंधित रोडवेज बस में बैठने को भेजा गया। रोडवेज में बैठने से पूर्व उन्हें पानी की बोतल और खाने के पैकेट, बिस्किट और केले प्रदान किए गए। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का डी जी एम कार्यालय को बीकानेर से जयपुर स्थानांतरित करने का विरोध भारतीय जनता पार्टी शहर जिला के कार्यकर्ता करेंगे। शहर जिला अध्यक्ष अखिलेश प्रताप सिंह ने केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल को पत्र लिखकर बीकानेर के कार्यकर्ताओं, बैंक के ग्राहकों, कर्मचारी, अधिकारी, सामाजिक संगठनों की भावनाओं से अवगत करवाया है। बीकानेर में राजस्थान भवन एवं अन्य स्वनिर्माण असंगठित मजदूर यूनियन ने पी बी ए हेल्प कमेटी के कर्मवीरों का सम्मान किया। यूनियन के पदाधिकारियों ने कमेटी के कर्मवीरों के साहस और सेवा कार्य की सराहना की। कमेटी के संयोजक बजरंग छिम्पा एडवोकेट और अध्यक्ष सुरेंद्र सिंह राजपुरोहित ने बताया कि यूनियन की शबनम बानो, मुमताज शेख, नवीन आचार्य, सत्यप्रकाश आचार्य और अब्दुल रहमान ने कमेटी के कर्मवीर और सिविल डिफेंस के कालूराम चौधरी को प्रशस्ति पत्र भेंट कर सम्मानित किया। इधर सिकंदराबाद के लिंगापल्ली से बीकानेर के लिए रवाना हुई श्रमिक express special train Lalgarh railway station पर पहुंची। गाड़ी संख्या zero seven zero three six Lingapalli Bikaner Shramik special रेलगाड़ी पंद्रह मई की मध्यरात्रि को रवाना हुई थी। इस ट्रेन में चौदह जिलों के कुल दो सौ सत्रह यात्री लालगढ़ रेलवे स्टेशन पर उतरे। इन यात्रियों को रोडवेज की आठ बसों के माध्यम से विभिन्न जिलों में भेजा गया है। यात्रियों को मौके पर ही भोजन, पेयजल और छाछ उपलब्ध करवाई गई। फिलहाल बड़ी खबरों में इतना ही। फिर हाजिर होंगे कुछ और नई ताजा खबरों के साथ।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT news को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।